कार्यक्रम देख रहे हैं हमारे सभी दर्शकों को सुषमा का प्यार भरा नमस्कार। दर्शकों, आप देख रहे हैं अपना पसंदीदा कार्यक्रम जिसका नाम है घर संसार, और घर संसार में आज हम बात करेंगे परिवार के सेहत की। और परिवार के सेहत से जुड़ी बातों में आज हम जिस विषय को चुनकर लाए हैं वो है जॉइंट पेन। इस विषय पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर ऋतु जैन। आप होम्योपैथिक डॉक्टर हैं। डॉक्टर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
डॉक्टर ऋतु जैन, आप जैसा कि विषय हमारा आज का है जॉइंट पेन, इस विषय पर जो पहला प्रश्न मैं आपसे करना चाहूँगी वो ये है कि जॉइंट पेन क्या है?
जॉइंट्स पेन मतलब जहाँ पर भी अपनी बॉडी में जितने भी जॉइंट्स होते हैं, जहाँ पर दो हड्डियाँ मिल रही होती हैं, उसको जॉइंट्स बोला जाता है।
हम्म। जी।
तो अगर वहाँ पर हमारी जब कोई भी जॉइंट बनता है, ये बहुत सारी चीज़ों से मिलकर बनता है, क्योंकि हमारी दो हड्डियाँ जो अलग होती हैं और उनको जॉइन किया जाता है, तो वहाँ पर कार्टिलेज होते हैं, बहुत सारे हमारे लिगामेंट्स होते हैं उसको जॉइन करने के लिए। तो किसी भी पार्ट में अगर कोई डिफॉर्मिटीज़ आई है, कोई परेशानी आई है, उस वजह से वहाँ पर जॉइंट्स में पेन होने लग जाते हैं।
अच्छा।
तो वो कई तरीके के हो सकते हैं, किसी सिंगल जॉइंट में भी हो सकता है किसी को, और किसी मल्टीपल जॉइंट्स में भी पेन हो सकते हैं।
हम्म, ऋतु जी, ये जो जॉइंट पेन है, हर बीमारी अपना पहला लक्षण तो दिखाती ही है, तो जॉइंट पेन का लक्षण क्या हो सकता है?
हाँ। जॉइंट पेन के पहले लक्षण, सबसे पहले हमको पेन ही, दर्द ही शुरुआत होती है। दर्द के साथ में हमें कई बार स्टिफनेस नज़र आती है कि जब हमको किसी भी चीज़ के लिए मूवमेंट करना है तो मूवमेंट करते वक्त हमारी बॉडी स्टिफ लग रही है, अकड़न आ रही है उसमें, या फिर हल्की स्वेलिंग आ चुकी होती है, थोड़ी सूजन दिखती है, कई बार वो पफीनेस रहती है, साथ में लालिमा ली हुई सूजन रहती है, रेडनेस रहती है, और हमें किसी भी चीज़ को करने के लिए हमारे जॉइंट्स में पेन होता है, हम नहीं कर पाते हैं।
हम्म। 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 अच्छा, अ, लेकिन जनरली देखा जाता है यदि हमने कोई नई एक्सरसाइज शुरू की तो उसके बाद भी हमारी बॉडी उस चीज़ को एक्सेप्ट करने से पहले भी थोड़ा सा स्टिफनेस आ जाती है और थोड़ा सा टाइटनेस लगता है, थोड़ा पेन होता है।
हम्म। हम्म।
क्या वो भी जॉइंट पेन की शुरुआत है?
आ, देखिए, वो किसी एक्सरसाइज को जब हम करते हैं तो वो बॉडी पे डिपेंड करता है कि आपकी बॉडी किस तरीके की है।
हम्म।
अगर उसके पहले आपने बिल्कुल भी एक्सरसाइज नहीं करी है तो आपके जॉइंट्स जो है एकदम स्टिफ हैं, पहले से ही अकड़े हुए हैं, और अगर आप किसी चीज़, अकड़ी चीज़ को जब मूव करते हैं और आपने एक्सेसिवली मूव कर लिया, थोड़ा ज़्यादा मूव कर लिया है, एक्सरसाइज आपने हैवी एक्सरसाइज कर ली है, तो उस समय पर वहाँ पर थोड़ा बहुत पेन आता है जो कि हफ्ते दिन पंद्रह दिन में ठीक भी हो जाता है।
हम्म। अच्छा।
लेकिन जब वो किसी एक बीमारी का रूप ले लेता है और जब कभी किसी रीज़न से कोई और अंदर से डिफॉर्मिटी या कोई परेशानी की वजह से हमें जॉइंट्स पेन हो रहे होते हैं, तो वो हमारा दर्द जो होता है लंबे समय तक हो जाता है।
हम्म। जी। ऋतु जी, एक बीमारी है गठिया बात, ये बहुत आम चर्चा में रहती है और लोगों की ज़ुबान पे जन सहसा आप सुन सकते हैं कि हाँ इसको गठिया बात है।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ।
आर्थराइटिस और गठिया बात क्या एक ही है?
हम्म। हम्म।
देखिए सारी चीज़ें थोड़ा ना थोड़ा डिफरेंसेस हैं, जैसे कि अर्थराइटिस हो गया।
हम्म।
अर्थराइटिस का मतलब होता है आपके किसी भी जॉइंट्स में सूजन हो जाना।
अच्छा।
आयराइटिस लगा हुआ है अर्थराइटिस में तो मतलब कि सूजन हो जाना, तो सूजन हुई है लेकिन वो रमेटाइड अर्थराइटिस है, जैसे गठिया बात है या फिर गाउट है जिसको गठिया सिर्फ बोला जाता है, तो वहाँ पर अलग अलग कारण होते हैं उसके, और कारण की वजह से वो होते जॉइंट्स पेन ही हैं, लेकिन उनके कारण और इलाज वहाँ पर बदल जाते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा, तो गठिया बात के क्या कारण हो सकते हैं?
गठिया बात का जो होता है, जैसे गठिया जो वर्ड है गाउट जिसको बोला जाता है, उसमें जो कारण होता है वो हमारी बॉडी में यूरिक एसिड बढ़ने की वजह से होता है।
हम्म। जी।
तो जब कभी भी हमारी बॉडी का मेटाबॉलिज्म डिस्टर्ब होता है और स्पेशली प्रोटीन मेटाबॉलिज्म डिस्टर्ब होता है, तो उससे हमारी बॉडी में यूरिक एसिड निकलना ज़्यादा बढ़ जाता है और वो बढ़ने की वजह से ब्लड में वो जाके जॉइंट्स में डिपॉजिट होने लग जाता है और वो डिपॉजिट होने की वजह से यूरिक एसिड हमारे गांठों में, आप देखेंगे जिनको गठिया होता है उनके जॉइंट्स ज़्यादातर फिंगर जॉइंट से ही शुरुआत होती है, तो वो उनकी जो फिंगर जॉइंट्स में यहाँ पर एक गांठ टाइप का महसूस होता है, थोड़ी सूजन जो आती है वो टाइट होती है और उसकी वजह से वहाँ पर मूवमेंट करना मुश्किल हो जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
कई बार वो इतना ज़्यादा गांठ थिक हो जाती है कि वो उसके नेचुरल जो उसकी पोजीशन है उसको भी चेंज कर देती है, तो उसी को अपन गाउट कहते हैं।
अच्छा। हम्म।
और नॉर्मल अर्थराइटिस जो होता है वो नॉर्मल अर्थराइटिस सूजन आई है आपके वहाँ पर और सूजन के साथ में थोड़ा बहुत दर्द हो रहा है, वो एक नॉर्मल अर्थराइटिस कहा जाता है।
अच्छा।
और एक रेमेटाइड अर्थराइटिस होता है जो कि एक ऑटोइम्यून डिजीज़ होती है। ऑटोइम्यून डिजीज़ मतलब कि आपकी इम्यूनिटी ही बॉडी की जो है आपके टिश्यूज़ के अगेंस्ट काम करके उसको जो है दिक्कत हो रही है जिसकी वजह से।
हम्म। हम्म। अच्छा, और ये जॉइंट पेन जो है इसके क्या कारण हो सकते हैं?
हम्म। जैसे मैंने बताया कि जॉइंट्स पेन, गठिया बात, अर्थराइटिस, ये बहुत सारी डिफॉर्मिटी किसी भी बीमारियों के नाम हैं, लेकिन जब शुरुआत होती है किसी भी चीज़ की, वो शुरुआत होती है वो धीरे-धीरे होती है।
हम्म। हम्म।
तो जब शुरुआत में दर्द हो रहा है आपको तो वो किसी भी कारण से हो सकता है। कई बार होता है कि जिसने कई बार कुछ लोग बहुत ज़्यादा ओवर एक्सर्शन हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा वर्क कर लिया आपने, या जैसे बच्चे हैं बहुत ज़्यादा लिख लिया उन्होंने, ज़रूरत से ज़्यादा एक्सेस वो कर लिया, तो वहाँ पर सूजन आ जाएगी उस जॉइंट में, क्योंकि एक्सेसिवली मूवमेंट्स हुए हैं वहाँ पर, तो उस वजह से दर्द आता है।
हम्म। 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 हम्म।
कुछ लोगों की एक्टिविटी बहुत ज़रूरत से ज़्यादा कम होती है, लेक ऑफ एक्टिविटी की वजह से भी हमारे जॉइंट्स में स्टिफनेस आ जाती है, तो जब हम काम करने के लिए मूव करते हैं तो वहाँ पर पेन होने लग जाता है।
अच्छा।
तो ये एक दोनों रीज़न हो जाते हैं। और कई बार वहाँ पर इंजरी हो जाना, और आज की डेट में जो डेफिशिएंसीज हो रही हैं हमें, कैल्शियम की कमी, विटामिन डी की कमी, तो इनकी वजह से भी हमें डेफिशिएंसीज होती है, तो हमारे जॉइंट्स हैं वीक हो रहे हैं, मसल्स वीक हो रही हैं, लिगामेंट्स वीक हो रहे हैं, तो उस वजह से भी हमें दर्द आना शुरू हो जाता है।
हम्म। तो गठिया तो हम समझ गए कि हड्डियों का रोग है, ये बात भी क्या हड्डियों का ही रोग है?
देखिए, गठिया बात जो है हड्डियों का के साथ साथ मैंने जैसे बताया शुरुआत में कि जॉइंट जो होता है सिर्फ हड्डियां ही नहीं मिल रही हैं, एक जॉइंट को बनाने में हमें वहाँ पर लिगामेंट्स भी हैं, कार्टिलेजेस भी हैं, मसल्स भी हैं उसके ऊपर।
हम्म। हम्म।
तो जब हमें दर्द होता है तो ज़रूरी नहीं कि सिर्फ हड्डी में ही हमारे है, जैसे ऑस्टियोआर्थराइटिस।
एक होता है। तो ऑस्टियोआर्थराइटिस जहाँ पर बोन्स, ऑस्टियो मतलब बोन, तो बोन्स में जहाँ पर डिफॉर्मिटीज़ आ रही है वो ऑस्टियोआर्थराइटिस हो जाता है।
अच्छा।
और अगर आपका कहते हैं नॉर्मल अर्थराइटिस है तो वो जो है आपकी वहाँ पर लिगामेंट में भी आपके हो सकता है सूजन आ रही हो, हो सकता है आपके बोन्स के साथ में आ रही हो। तो ज़रूरी नहीं कि सिर्फ बोन से ही जो रिलेटेड हो, वो आपके आसपास के जो सर्कुलेशन में जो जॉइंट्स की चीज़ें होती हैं, सभी चीज़ों में अगर सूजन आना, इंजुरी होना, टीयरिंग होना जो हो रही है, उसकी वजह से भी पेन हो सकता है।
हम्म हम्म। अच्छा, ये जो पेन है इसकी शुरुआत कैसे होती है, मतलब किस तरह से होती है, क्या कारण होते हैं उसकी शुरुआत होने के?
हम्म। जैसे मैंने अभी बताया जो लक्षण है कि अगर या तो ओवर एक्सर्शन हुआ है या फिर लेक ऑफ एक्टिविटी है, या तो आपको किसी चीज़ की इंजरी हो गई है वहाँ पर, किसी वजह से आपको इंजरी हो जाती है, कई बार हम गिर जाते हैं और इंज्योर्ड हो जाते हैं, तो वहाँ पर जो हम हीलिंग होती है वो हीलिंग नहीं हो पा रही है।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
हीलिंग भी क्यों नहीं हो रही? क्योंकि हमारी बॉडी में न्यूट्रिशंस नहीं है, हमें आयरन डेफिशिएंसीज हैं, तो हमें प्रॉपर हीलिंग नहीं हुई है, तो उस वजह से वो जॉइंट्स पेन शुरू हो जाते हैं।
जी, आजकल जो छोटी बच्चियाँ हैं जिनका पीरियड्स अभी शुरू होने वाला होता है, ऐसे में भी उनके कमर में दर्द होना और या फिर उनको कुछ अलग-अलग तरह का पेन होना, ये भी आम समस्या होती जा रही है।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
पहले ऐसा नहीं था, पहले यदा-कदा ही सुनने को मिलता था कि किसी को तकलीफ हो रही है, लेकिन अभी ये हो रहा है, तो उसके पीछे आप क्या कारण मानती हैं?
हाँ। हम्म। इसका कारण वही है कि पहले के लोगों का खान-पान बहुत अच्छा होता था और वो खान-पान अच्छा होने की वजह से डेफिशिएंसीज़ नहीं रहती थी, तो इतनी परेशानियाँ नहीं आती थी। आजकल जो हमें डेफिशिएंसीज़ हो रही है, बच्चों में भी सारी डेफिशिएंसीज़ हो रही है, क्योंकि सही तरीके से या तो बच्चे दूध नहीं पीते हैं और दूध पीते भी हैं तो वो दूध में वही न्यूट्रिशंस नहीं मिल रहे हैं हमें।
हम्म हम्म हम्म।
और कई बार बच्चे चॉकलेट ड्रिंक्स के नाम पे डाल के पीते हैं तो उसकी वजह से भी उनको न्यूट्रिशंस नहीं मिल पाते हैं।
अच्छा।
तो न्यूट्रिशंस नहीं मिलेंगे, कैल्शियम्स वगैरह की डेफिशिएंसी रहेगी बॉडी में, तो वो जो पीरियड्स में हमारे हार्मोनल इम्बैलेंसेस होते हैं, हार्मोन जब हमारे बनते हैं तो वो उनकी वजह से भी डेफिशिएंसीज हार्मोन्स में भी आती है और उसकी वजह से हमें दर्द ज़्यादा होने लगता है।
जी। हम्म हम्म हम्म।
तो मेन वही है कि खान पान सही रखें, नहीं अगर आपके खान पान से आपको सही न्यूट्रिशन मिल रहे हैं तो सप्लीमेंट्स भी आजकल थोड़े बहुत लेना ज़रूरी हो जाते हैं।
जी, ये जो पेन है, जॉइंट पेन, ये जनरली महिलाओं को ज़्यादा होते हैं, क्या ये सही है कि सिर्फ महिलाओं को ये प्रॉब्लम होती है?
महिलाओं को नहीं, ये सभी के लिए आम बीमारी है, सभी को हो सकता है, बच्चों में, जेंट्सों में, महिलाओं में, सभी में, पुरुषों में भी हो सकता है।
हम्म हम्म।
लेकिन महिलाओं में इसलिए ज़्यादा देखी जा रही है क्योंकि महिलाओं की जो ज़िंदगी होती है, लाइफ में बहुत सारे पड़ाव आते हैं, बहुत सारे चेंजेस आते हैं। जैसे कि मेनोपॉज की बात करें, चाहे वो मीनार की मतलब कि जो शुरुआती जो होता है पीरियड शुरू होते हैं, फिर प्रेगनेंसी होना, डिलीवरी होना, फिर बच्चे को फीड कराना, तो ये सब दौर जो होता है महिलाओं को, इनमें बहुत सारी डेफिशिएंसीज उनमें हो जाती हैं।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जैसे कि शुरुआती मैंने बोला कि बच्चों में आजकल कैल्शियम नहीं मिल रहा है, पहले बच्चों में मिलता था उस एज तक तो रहता था अच्छा, तो ठीक रहता था। तब जो है उम्र होती थी दर्द की, वो या तो कुछ लोगों को डिलीवरी के बाद होता था या फिर वो मेनोपॉज के बाद होता था ज़्यादातर पेन।
जी।
और आजकल वो चीज़ें सभी लाइफ लॉन्ग चल रहा है, किसी भी एज में हो सकता है।
जी, जी।
तो वो प्रेगनेंसी के बाद, प्रेगनेंसी में तो इंसान फिर भी महिलाएँ कैल्शियम वगैरह ले ली दे, ले लेती हैं क्योंकि डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब करते हैं, लेकिन आफ्टर डिलीवरी कई बार वो नहीं लेती हैं और बच्चे एक एक साल तक फीड कर रहे हैं।
जी। हुँ, हुँ।
जब आप बच्चे को फीड करा रहे हो तो आपको एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन, एक्स्ट्रा कैल्शियम की भी आपको रिक्वायरमेंट है, वो नहीं पूरी होती है तो आपका कहीं ना कहीं उस चीज़ का इफेक्ट आपकी बोन्स पे आएगा, जॉइंट्स पे आएगा। फिर आप एक्सर्शन करोगे, ज़्यादा वर्कआउट करोगे, वर्कलोड लोगे, तो वो जब हम कमज़ोर चीज़ों में हम ज़्यादा हैवी एक्सरसाइज या वर्क कर लेंगे तो वो वहाँ पर पेन नेचुरल है आएगा।
हुँ, हुँ। जी, जी। कैल्शियम की आपने बात कही कि अ, कैल्शियम भी लेना चाहिए और प्रेगनेंसी के दौरान महिलाएँ जो है वो कैल्शियम डॉक्टर के कहने पे ले लेती हैं, लेकिन उसके बाद फिर बहुत सारे हाँ, और आफ्टर 30 एज में अ, ये देखा जाता है कि कैल्शियम की डेफिशिएंसी आती ही है।
हम्म। हाँ, आफ्टर डिलीवरी। हम्म।
तो ऐसी स्थिति में कब और कितना कैल्शियम रखना चाहिए, लेना चाहिए या डॉक्टर की सलाह कब लेनी चाहिए, ये कैसे पता चलना चाहिए?
हम्म। आ, देखिए, हमारी बॉडी ही हमें इस तरीके के एक लक्षण देती है या हमारी बॉडी ही हमें बताती है कि हमें किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है।
हुँ, हुँ। जी।
उसको हमें पहचानना ज़रूरी है। अगर आप खुद नहीं पहचान पा रहे हैं तो आपको डॉक्टर से मिलना ज़रूरी है।
जी।
और जब कभी भी हमको जल्दी थकान हो रही है, जल्दी हमें दर्द हो जा रहा है, सुबह उठते से ही हमें बॉडी में अकड़न लग रही है, स्टिफनेस लग रही है, तो ये सब लक्षण दिखना शुरू हो जाएँगे तो आपको समझ में आना चाहिए कि कैल्शियम आपको लेने की ज़रूरत है।
हुँ, हुँ। जी।
और कैल्शियम कितना लेना चाहिए तो ये डिपेंड करती है कि आपको डेफिशिएंसी कितनी हुई है। तो आजकल ब्लड टेस्ट में आपको मालूम चल जाता है कि आपकी कैल्शियम लेवल कितना है, विटामिन डी लेवल कितना है, तो उसके ऊपर उसके हिसाब से ही डिसाइड की जाती है डोजेस कि आपको वन मंथ की ही रिक्वायरमेंट है या थ्री मंथ्स की रिक्वायरमेंट है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। अच्छा, ये खान-पान की यदि हम बात करें तो खान-पान कैसा होना चाहिए कि अ, ये सारी प्रॉब्लम्स ना हो?
<laughs> देखिए जॉइंट, देखिए आज के डेट में खान पान पे बात करें तो सिर्फ एक ही लाइन बोलूँगी, हेल्दी खाना चाहिए।
जी।
क्योंकि आजकल डिजीज़ वाइज अगर आप देखें तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो नहीं खाना चाहिए पर्टिकुलर डिजीज़ में, जैसे गाउट है तो यूरिक एसिड बढ़ रहा है तो वहाँ पर प्रोटीन डाइट कम कराई जाती है।
हुँ, हुँ।
लेकिन अदरवाइज इन जनरल हम बात करें तो जनरल में हम देखेंगे हमें हेल्दी खाना खाना चाहिए।
जी।
हेल्दी डाइट मतलब कि हमें जैसे कि आजकल डाइट बहुत ज़्यादा फ्लैक्चुएट हुई है, बहुत चेंजेस आए हैं, लोग या तो बिल्कुल डाइटिंग पे हो जाते हैं तो बिल्कुल खाना छोड़ दे रहे हैं, या फिर ओवर ईटिंग हो रही है, ज़रूरत से ज़्यादा शुगर, मैदा और ये सब चीज़ें ले रहे हैं, कोल्ड ड्रिंक्स ले रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें जो है हमारी हड्डियों को कमज़ोर करती है।
जी।
आप ज़्यादा कोल्ड ड्रिंक ले रहे हैं, ज़रूरत से ज़्यादा मैदा खा रहे हैं तो हमारा डाइजेशन ठीक नहीं रहेगा, तो उसकी वजह से वो चीज़ें होंगी। आप घर का खाना खाइए, फ्रेश खाना खाइए, हमेशा सीजनेबल फ्रूट्स कोई ना कोई खाते रहना चाहिए और माइक्रो न्यूट्रिशंस के लिए हमें सीड्स और नट्स खाने चाहिए।
जी, ये बहुत अच्छी जानकारी दी आपने हमारे दर्शकों को। इस विषय पर हम चर्चा आगे भी जारी रखेंगे। दर्शकों, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
Chhattisgarh की लोक कलाएँ, छत्तीसगढ़ी माटी की खुशबू, गाँव शहर की यात्रा, गीत संगीत नृत्य की झंकार। छत्तीसगढ़ में हो रही विकास की बातें, मनोरंजन की लहरें, साहित्य का रसास्वादन, हमारी आपकी चौपाल की बातें, घर आँगन की बातें, सामाजिक सरोकार, विकास के पदचाप, राष्ट्र निर्माण के पथ पर।
अब टाटा प्ले में भी देखव दूरदर्शन छत्तीसगढ़ ला चैनल नंबर एक एक सात चार मा।
ब्रेक के बाद स्वागत है आपका हमारे आज के कार्यक्रम में जिसका नाम है घर संसार। और दर्शकों, आज हम बात कर रहे हैं जॉइंट पेन की। इस विषय पर हमारे सवालों के जवाब देने के लिए हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर रितु जैन। आप होम्योपैथी डॉक्टर हैं। डॉक्टर रितु जैन, हम बात कर रहे थे खान पान से रिलेटेड। आपने बहुत अच्छा पॉइंट उठाया था कि आजकल लोग डाइटिंग के नाम पे, वेट लॉस के लिए डाइटिंग के नाम पे सिर्फ मतलब ये दाल चावल रोटी सब्जी जो हम हेल्दी फूड कहते हैं, जिसे हेल्दी खाना कहते हैं, एक संतुलित आहार जिसे कहते हैं, वो छोड़ देते हैं और बाकी सारी चीज़ें खाते हैं, लाइक या तो एग्स खाते हैं या फिर स्प्राउट्स खाते हैं, सिर्फ उसी में रह जाते हैं।
हुँ।
तो क्या उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन मिलता है उसकी वजह से?
अ, जी, वही बोल रही हूँ कि आप एक टाइप का न्यूट्रिशन बढ़ा के जो होता है आप अ, पूरा करना चाहते हैं कि हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट हो जाए। तो नहीं, हमारी बॉडी की रिक्वायरमेंट जैसे कि आप देखेंगे शुरू से बच्चों को भी पढ़ाया जाता है कि 5 तरीके के हमारे न्यूट्रिशंस होते हैं कि जिसमें आपकी डाइट में प्रोटीन भी होना चाहिए, कार्ब्स भी होना चाहिए लेकिन कम मात्रा में होना चाहिए।
जी। हुँ, हुँ।
वो आपके डिसाइड करती है क्या चीज़ कितनी खानी है, लेकिन होना सब कुछ चाहिए।
जी।
आपको विटामिन्स होना चाहिए, मिनरल्स होना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें हमारी डाइट में होना चाहिए। हम एक टाइप के फूड के पीछे पड़ जाते हैं कि हमें प्रोटीन ज़्यादा खाना है, कार्ब्स कम करना है, तो फैट कम करना है।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो फैट भी हमारे लिए ज़रूरी है लेकिन कम मात्रा में ज़रूरी है, तो उसको छोड़ना भी नहीं है लेकिन कम मात्रा में खाना है।
जी।
तो या तो लोग ज़रूरत से ज़्यादा खाते हैं तली हुई चीज़ें और जब छोड़ते हैं तो पूरा ही छोड़ देते हैं, तो हमारी बॉडी में उससे भी हमें परेशानियाँ होती हैं, क्योंकि हमारे हार्मोन्स होते हैं बहुत सारे, बहुत सारे विटामिन्स होते हैं जो फैट डिसॉल्वेंट होते हैं, तो उसके लिए हमारी बॉडी में उसको डिसॉल्व करने के लिए, एब्जॉर्ब करने के लिए फैट की भी ज़रूरत है।
जी। जी। जी।
तो फैट छोड़ा नहीं है, गुड फैट खाइए, कम मात्रा में खाइए, क्योंकि जितना हम प्रोटीन खाते हैं उतना हम फैट नहीं खा सकते हैं और जितना हम फैट खाते हैं उतना प्रोटीन नहीं खाते।
जी।
तो जो चीज़ें, कौन सी चीज़ कितनी खानी चाहिए वो हमें जानकारी होनी चाहिए।
अभी आपसे 2 चीज़ें जानना चाहूँगी। एक ये कि किन-किन चीज़ों को खाने से ये जॉइंट पेन वाली प्रॉब्लम नहीं होती है और किन-किन चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए ताकि यदि जॉइंट पेन हो गया है तो अब हमको इससे थोड़ा-सा निदान मिल सके?
ओके, तो सबसे पहले खान-पान पे बात करेंगे, क्या खाना चाहिए बचाव के लिए।
जी।
तो सबसे पहले तो जॉइंट्स पेन मैंने जैसे बताया कि कारण बहुत सारे होते हैं, अगर ओवर एक्सर्शन या लैक ऑफ एक्टिविटी ये सब कारण होते हैं, या इंजरी हुई है तो उसमें खान-पान आपका संतुलित रहेगा तो उससे आपको कोई परेशानी नहीं होगी।
जी।
लेकिन जैसे स्पेशली जैसे कि जो जॉइंट्स पेन होते हैं तो हमें ठंड में ज़्यादा ये चीज़ें बढ़ती हैं, क्योंकि वहाँ पर हमारा वेन्स का, नर्व्स का संकुचन हो जाता है, जिसकी वजह से दर्द ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ज़्यादा सूजन आ जाती है ठंड के समय में।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ।
तो जो ठंडी चीज़ें होती हैं तो वो हमको कम करनी चाहिए। खट्टी चीज़ें थोड़ा सा नुकसान करती है जॉइंट्स पेन के लिए, उसको कम करना चाहिए। और जैसे मैंने बताया गाउट जो होता है यूरिक एसिड बढ़ने से होता है। अगर आपको पर्टिकुलर गाउट ही हुआ है और यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ी हुई है तब उसमें प्रोटीन डाइट कम करनी चाहिए, तो ये रहता है।
हुँ, हुँ। अच्छा।
और कुछ लोगों को थोड़ा सा गैस्ट्रिक ओरिजिन होते हैं पेन, तो उसमें जब गैसेस की वजह से पेन होते हैं, बढ़ते हैं, तो वहाँ पर ऐसी चीज़ें नहीं खानी जो आपको गैस बनाती हैं।
हुँ, हुँ। जी।
तो उनके लिए कुछ दालें हो जाती हैं, कुछ सब्जियां हो जाती हैं, जैसे भटा हो गया और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो थोड़ा-थोड़ा जैसे मूंग दाल सूट करती है लेकिन उड़द दाल सूट नहीं करती है, तो वो गैस बनाती है, तो उससे भी जॉइंट्स पेन हो रहा है।
हुँ, हुँ। जी।
तो वो चीज़ें आपको समझना पड़ेगा कि आपको किस चीज़ से नुकसान आ रहा है।
क्या इसका कोई टेस्ट होता है कि हमको किस चीज़ से परहेज़ करना चाहिए और किस चीज़ से परहेज़ नहीं करना चाहिए, ऐसा कुछ है?
ब्लड टेस्ट में आप गाउट और यूरिक एसिड और एमआरआई करके या सीआरपी करके अपनी सूजन तो देख सकते हैं, लेकिन नुकसान आपकी बॉडी को क्या कर रहा है, तो कुछ एलर्जी टेस्ट होते हैं जिनसे आपको एलर्जी मालूम चलती है।
हुँ। हुँ, हुँ।
लेकिन सबसे अच्छा बेस्ट पार्ट है कि आप खुद समझिए अपनी बॉडी को कि आपको किस चीज़ को खाने से परेशानी बढ़ती है और किस चीज़ को खाने से नहीं बढ़ती है।
जी। जी। कई लोग अल्कोहल भी लेते हैं और अल्कोहल की वजह से भी काफ़ी कुछ नुकसान देखने को मिलता है।
हाँ। जी बिल्कुल, अल्कोहल, स्मोकिंग जो है, टबैको चॉइंग, ये सारी चीज़ें जो है एडिक्शन वाली हैं और ये कोई भी चीज़ अगर हमने ज़रूरत से ज़्यादा ली है तो वो हमारी बॉडी में नुकसान ही पहुंचाएगी।
हुँ, हुँ। जी, एडिक्शन की बात आपने की और देख देखिए, जैसे आपने अभी थोड़ी देर पहले कहा था कि डाइट के चक्कर में लोग जो हैं वो खाना-पीना अपना अच्छे से करते नहीं हैं।
हुँ।
पहले या तो बहुत तला खाते हैं और एकदम से उसको छोड़ देते हैं।
हुँ, हुँ।
तो ये एडिक्शन एक तरह का हुआ कि मुझे बहुत क्रेविंग होती है कि मैं अ, भजिया खाऊँ और एकदम से मैंने उस भजिया को छोड़ दिया तो अ, मुझे तकलीफ़ हो रही है।
हुँ। हुँ।
तो ऐसा कुछ होता है बॉडी में कि अ, धीरे-धीरे छोड़ना चाहिए या फिर एकदम से छोड़ देना चाहिए?
नहीं, देखिए तली हुई चीज़ों की अगर हम सिर्फ़ क्रेविंग की बात करें, तो वो डिपेंड करता है कि आपके माइंडसेट पे।
हुँ, हुँ।
जिसको अपनी हेल्थ से प्यार है, तो वो चीज़ें नहीं खाएगा तो उसकी कोई क्रेविंग की ज़रूरत नहीं है कि अगर उसको मा मालूम है कि हमारे ये खाने से नुकसान हो रहा है, तो वो एक बार में भी छोड़ सकता है।
हुँ, हुँ। ठीक बात है। जी।
और रही बात पसंद की तो लोगों को अनहेल्दी फूड ही टेस्टी लगता है, तो वो तो पसंद की चीज़ें छोड़ना मुश्किल ही लगती है।
बिल्कुल सही है। घरेलू उपचार की यदि हम बात करें तो क्या-क्या ऐसे घ- हमारे किचन क्योंकि हम घर संसार की बात कर रहे हैं, हमारा कार्यक्रम ही है घर संसार और जो महिलाएँ होती हैं उनका पहला जो क्लिनिक होता है वो उनका किचन होता है।
हुँ। हाँ।
तो किचन से क्या चीज़ ऐसी निकल सकती है जिससे प्राथमिक उपचार किया जा सके?
अ, देखिए जैसे कि बात हुई थी कि जैसे रीज़न्स होते हैं बहुत सारे, तो सबसे पहले कि जब भी आपको जॉइंट्स में पेन हो रहा है तो घर पे ही आप थोड़ा-सा जॉइंट्स अगर सूजन नहीं है जॉइंट्स में, तो हल्का आप उसमें सरसों के तेल की मालिश ले सकते हैं, जिससे कि वहाँ के जॉइंट्स में थोड़ा हेल्थ अच्छी हो, वहाँ की वीक हो रहे हैं अगर तो।
हुँ, हुँ। जी।
खाने-पीने में देखें तो कुछ चीज़ें होती हैं जैसे ठंड के समय में अगर आपको दर्द हो रहा है, तो वहाँ मेथी दाने का पानी पी सकते हैं।
हुँ, हुँ।
अगर आपको अ, यूरिक एसिड बढ़ के ऐसा हो रहा है और आपको यूरिक एसिड बढ़ रहा है, तो वहाँ पर अजवाइन है, तो अजवाइन वगैरह का सेवन कर सकते हैं, सौंफ कर सकते हैं और आजकल उसको रात में पानी में भिगा के उसका सुबह मॉर्निंग में पानी पिया जाए खाली पेट, तो वो भी फ़ायदेमंद होता है।
हुँ, हुँ। जी।
तो कोई भी अ, जो है ये उपचार होते हैं, ये इनिशियल स्टेज पे हमें क- कंट्रोल करा सकते हैं, लेकिन अगर आपकी कंडीशन सीवियर हो गई है, तो वहाँ पर साथ में आपको मेडिसिन्स वगैरह की भी ज़रूरत पड़ सकती है।
हुँ, हुँ। अ, जैसे किसी का एक्सीडेंट हो गया और अ, फ्रैक्चर हो गया हाथ में या पैर में और जब वो ठीक होता है, तो उसके बावजूद भी ठंड में उस जगह पर दर्द महसूस होता है, वो क्या कारण है?
हुँ। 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 अ, देखिए रीज़न वही कि जैसे कोई भी चीज़ ब्रेक हुई है और हील हुई है, तो वो हीलिंग जो है वो आपकी नेचुरल बोन नहीं बना सकती है, वो कहीं न कहीं एक जॉइंट रहे जिसके ऊपर टिश्यूज़ वापस से आ गए हैं और उसको जॉइंट कर दिया है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो वो कहीं न कहीं गैप हल्का मि- मिलता ही है और ठंड के समय में हमेशा हमने देखा है कि हमारी बोन्स वगैरह में अगर कैल्शियम की डेफिशिएंसीज़ वगैरह है आपको, तो ज़्यादा पेनफुल हो जाती हैं।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो ठंड में हमें इस अ, थोड़ा-सा यहाँ पर पहले से ही तैयारी करके रखना चाहिए कि आप पहले से अपना कैल्शियम लेवल वगैरह अगर सीख विटामिन डी लेवल वगैरह ठीक रखते हैं, तो वो उस दर्द से बचाव कर सकते हैं।
जी। जी। एक और चीज़ सुनने में आती है जैसे अ, कोई महिला प्रेग्नेंट है और उसका ऑपरेशन से डिलीवरी हुआ, तो उसके बाद उसको बैक पेन तो एकदम मैंडेटरी है कि वो होता ही है।
हुँ। हुँ।
क्या ये सही है?
और टेलबोन में ज़्यादातर देखा जाता है।
हाँ, एक्चुअली सर्जरी जो होती है तो ऐसा कुछ नहीं है कि वो उस पे पेन होना ज़रूरी ही है।
हम्म,
वो डिपेंड कर जाता है कि आपके सर्जन का हाथ कैसा था और दूसरा कई बार वो इंजेक्शंस जो लगाए जाते हैं वो थोड़ा-सा भी अगर बॉडी में उस टाइम पे कई बार पेन की वजह से हम मूव कर देते हैं, हिल जाते हैं, तो वो थोड़ा गलत जगह पे भी पिंच कर दिया हमारी बोन में, इस वजह से वो ठंड-वंड में वहाँ पे दर्द हो जाते हैं।
हम्म, जी। हम्म, जी।
और जैसे मैंने बोला कि आजकल मैक्सिमम जो दिख रहा है vitamin D, B twelve, calcium, ये इनकी डेफिशिएंसीज़ अगर हमको रहती हैं तो वही चीज़ें हमें ज़्यादा मालूम चलती हैं और अगर ये चीज़ें हमारी मेंटेन है तो हो सकता है वो हम कई सारे दर्द से बचाव कर सकते हैं।
हम्म, जी। जॉइंट पेन से रिलेटेड आप क्या सुझाव देना चाहेंगे हमारे दर्शकों को?
जॉइंट्स पेन से रिलेटेड यही है कि आपको कभी भी दर्द शुरू होता है और अगर वो पंद्रह दिन में नहीं ठीक हो रहा है तो अपने डॉक्टर से मिलिए, अप, उनसे सलाह लीजिए, प्रॉपर टेस्ट कराइए और उसकी सही पहचान कराइए कि किस तरीके का दर्द है, ये कोई एक्यूट डिजीज़ ही है या ये क्रॉनिक हो चुका है कोई कंडीशन है।
जी।
तो क्योंकि शुरुआत में ही किसी भी चीज़ को, बीमारी को ठीक कर लिया जाए तो वो जल्दी ठीक हो जाती है और अगर वो चीज़ लंबे समय तक चलती है, अगर आपने क्रॉनिक कर लिया है केस, तो हमको डॉक्टर्स को परेशानी भी ज़्यादा होती है उसको ठीक करने में, क्योंकि हमारी बॉडी इतनी जल्दी रिकवर फिर कई बार ऐसी पोजीशन में पहुँच जाती है जहाँ से रिकवर नहीं कर पाती है।
जी। जी, जी, जी। जी, हमारा जो शरीर है उसमें मानव शरीर में 206 हड्डियाँ हैं, ये हमने शुरू से पढ़ाया गया, हमें शुरू से पढ़ाया गया है, लेकिन उन हड्डियों की देखरेख करने के लिए हमें प्रॉपर उपाय जो है वो भी जानना ज़रूरी है। इसके लिए आप क्या सुझाव देंगे हमारे दर्शकों को?
देखिए, जैसे कि हड्डियाँ जो हैं सभी लोग जानते हैं कैल्शियम से बनी होती है। बोन्स के लिए हमें बहुत सारे न्यूट्रिशंस की ज़रूरत होती है और हम प्रॉपर न्यूट्रिशंस लेते रहते हैं तो हमारे बोन्स की हेल्थ मेंटेन रहती है। तो उसके साथ में विटामिन डी, कैल्शियम, मैग्नीशियम, ऐसे बहुत सारे न्यूट्रिशंस होते हैं। अगर आपके खान पान में वो चीज़ें इन्वॉल्व हैं, आप लेते हैं, तो वो चीज़ें आपकी बोन्स भी हेल्दी रहेंगी।
जी ऋतु जी, आप हमारे कार्यक्रम में आई, आपने हमारे दर्शकों को इतनी अच्छी जानकारी दी, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
दर्शकों, घर संसार कार्यक्रम में आज हमने बात की जॉइंट पेन की। बहुत ही अच्छी जानकारी मिली हमें डॉक्टर ऋतु जैन के माध्यम से। और जानने वाली बात यह है कि हमें हमारी हड्डियों का प्रॉपर ध्यान रखना ही चाहिए, क्योंकि ये हड्डियां ही हैं जिन्हें, जिनके सहारे हम खड़े हो पाते हैं, अपना जीवन यापन कर पाते हैं। इसी वक्तव्य के साथ कीजिए अगले कार्यक्रम की थोड़ी सी प्रतीक्षा, थोड़ा सा इंतज़ार, स्वीकार कीजिए हमारा नमस्कार।